नमस्कार दोस्तों, आज की अद्भुत कहानी है जो हमें बताएगी कि शर्म और डर को हमेशा के लिए कैसे काबू में किया जा सकता है। बुद्ध ने एक अद्वितीय अभ्यास के माध्यम से इस महत्वपूर्ण सीख को हासिल किया था। चलिए इस कहानी की ओर बढ़ते हैं। एक शर्म और डर का आद्यांत। एक दिन बुद्ध ने अपने शिष्यों को एक अद्वितीय अभ्यास के लिए बुलाया। उन्होंने कहा, शर्म और डर हमारे मानसिक स्वास्थ्य के दुश्मन हो सकते हैं, परंतु हम इन्हें अपने मन के सामंजस्य में काबू में कर सकते हैं। दो बारह दिन का चुनौतीपूर्ण अभ्यास। बुद्ध ने अपने शिष्यों को बारह दिन के लिए एक विशेष अभ्यास का आयोजन किया, जिसमें वे शर्म और डर का सामना करने के लिए प्रतिबद्ध हो गए। इसका मकसद था मानसिक स्थिति में सुधार करना। तीन शिक्षा और समापन। बारह दिनों के अभ्यास के बाद शिष्यों ने बुद्ध से सीखा कि शर्म और डर को सामना करने से हम अपने आत्मविकास में सुधार कर सकते हैं। बुद्ध ने कहा, जब तुम अपनी कमजोरियों का सामना करोगे तो तुम अपनी शक्तियों को पहचानोगे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि शर्म और डर का आद्यांत संभव है और हम इन्हें कैसे हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। अगर हम अपने मन को सांत्वना और साहस से भरपूर रखते हैं तो कोई भी चुनौती हमें हार नहीं सकती। कृपया इस कहानी को ध्यानपूर्वक सुनें और अपने अनुभवों को हमसे साझा करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमें आपकी राय कमेंट्स में बताएं। धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।